तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे rrc group d exam के लिए टॉप फिफ्टी science के क्विज। और ये सीरीज मैं आज से शुरू कर रहा हूँ। डेली कोशिश करूँगा कि आपको ये वीडियो एक मैं पूरा दे सकूँ फिफ्टी क्विज। और ये सारे के सारे क्वेश्चंस किसी एक्स्ट्रा बुक से नहीं है, सारे के सारे ncert की बुक से लिए गए हैं। और मैं कोशिश करूँगा कि ncert का नाइन्थ और टेंथ का सिलेबस मैं आपको कंप्लीट करा दूँ वन लाइनर में ही, क्योंकि आपने देखा होगा जितने भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो ncert से ही पूछे जाते हैं। तो चलिए करते हैं शुरू। सबसे पहला प्रश्न है, सोडियम क्लोराइड का जल में घुलना कौन सा परिवर्तन होता है? देखिए, सोडियम क्लोराइड होता है NaCl, यानी कि जिसे हम नमक कहते हैं, इसका जल में घुलना। देखिए, हम जब सोडियम क्लोराइड यानी नमक को जल में घोलते हैं तो ये होता है फ्रेंड्स भौतिक परिवर्तन। अब आप इसको कैसे समझेंगे? देखिए, काफ़ी ज़्यादा अगर ये एग्जाम में आता तो लगभग नाइन्टी परसेंट क्या लगाते, इसको रासायनिक परिवर्तन लगाते, लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि देखिए अब जब हम इसका घोल बना लेते हैं तो उस घोल को अगर आप गर्म करते हैं तो जल जो है वो भाप के रूप में उड़ जाएगा, है ना। जल भाप के रूप में सारे का सारा उड़ जाएगा और उस भाप को आप दोबारा ठंडी करके जल बना सकते हैं। क्या बना सकते हैं उसको? दोबारा जल बना सकते हैं। और जब सारे का सारा पानी उसमें से उड़ जाएगा तो आपका नमक जो है रह जाएगा। यानी हमने दोनों को मिलाया था और दोनों नमक और जल मिलने के बाद दोनों अपनी मूल अवस्था में आ सकते हैं। तो इसलिए क्या होता है, भौतिक परिवर्तन होता है, ना कि रासायनिक परिवर्तन, क्योंकि रासायनिक परिवर्तन में हम मूल पदार्थ को दोबारा नहीं पा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी सेम है, चीनी का जल में घुलना कौन सा परिवर्तन है? तो फ्रेंड्स ये भी हमारा एक भौतिक परिवर्तन होता है, क्योंकि हम चीनी से जिस तरह से मैंने आपको नमक को प्रोसेस बताया है कि गर्म करने के बाद, उबालने के बाद जो आपका जल है वो सारे का सारा उड़ जाएगा, तो क्या बचेगी? चीनी बचेगी। नेक्स्ट है, दूध में खट्टापन आना कैसा परिवर्तन है? तो फ्रेंड्स ये होता है रासायनिक परिवर्तन, या दूध से दही बनना, दही से मट्ठा बनना, सारे के सारे रासायनिक परिवर्तन है, क्योंकि अगर हम दूध से दही बना लेते हैं तो वापसी दही से हम दूध नहीं बना सकते। नेक्स्ट है, बल्ब का जलना कौन सा परिवर्तन होता है? तो देखिए, बल्ब को मैंने <clears throat> बंद बल्ब है, स्विच ऑन किया, लाइट ऑन हो गई, और अगर मैं स्विच बंद कर देता हूँ तो उससे लाइट चला जाती है और बल्ब अपनी मूल अवस्था में आ जाता है। तो ये भी क्या होता है, एक भौतिक परिवर्तन होता है। नेक्स्ट है, मैग्नीशियम के वायु में जलने पर क्या होता है? तो ये बनता है मैग्नीशियम ऑक्साइड, यानी एम जी ओ बनता है। कैसे? देखिए, मैग्नीशियम होता है M G plus O two, तो इसे यहाँ पर हम टू एम जी लेते हैं। देखिए, मैं रिएक्शन आपको पूरी दिखा देता हूँ। ये बनती है two M G plus O two और रिएक्शन करके बनता है टू एम जी ओ, यानी मैग्नीशियम ऑक्साइड। तो मैग्नीशियम के वायु में जलने पर, क्योंकि वायु में क्या होती है, ऑक्सीजन होती है। नेक्स्ट है, बुझा हुआ चूना क्या होता है? तो ये होता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। इसका सूत्र आपसे पूछ सकता है तो सी ए ओ एच का होल ट्वाइस ये होता है। और बुझा हुआ चूना, चूने की जो रिएक्शन होती है सी ए ओ कैल्शियम ऑक्साइड की जल के साथ रिएक्शन होती है, तब हमारा सी ए ओ एच का होल ट्वाइस हमें मिलता है। नेक्स्ट है, रक्त का थक्का बनने के बाद चोटग्रस्त भाग से रिसने वाला तरल क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है सीरम। आपने देखा होगा कभी कभी आपका अगर चोट लग जाती है तो वहाँ जो ऊपर पपड़ी सी जम जाती है, थक्का जम जाता है, इसे खुरंट कहते हैं, तो उसमें एक लिक्विड सा तरल सा पदार्थ निकल कर आता है, चिपचिपा सा जो होता है, तो उसी को क्या कहते हैं? सीरम कहते हैं। नेक्स्ट है, प्रकाश संश्लेषण के दौरान कौन सी गैस बाहर निकलती है? तो ये निकलती है ऑक्सीजन। नेक्स्ट है, कौन से वर्णक सौर ऊर्जा को ग्रहण करते हैं? तो ये करते हैं पर्णहरिम। कौन से? पर्णहरिम और कैरोटीनाइड्स, यानी कौन कौन से वर्णक, तो ये दो वर्णक हैं, पर्णहरिम और कैरोटीनाइड्स। नेक्स्ट है, प्रकाश संश्लेषण में योगदान करने वाला विशिष्ट ऊतक, तो ये होता है खंभ ऊतक। प्रकाश संश्लेषण में योगदान करने वाला खंभ ऊतक। नेक्स्ट है, मछली में श्वसन अंग कौन सा होता है? तो ये होता है क्लोम, जिसे क्या कहते हैं? गिल्स कहते हैं। नेक्स्ट है, जठर ग्रंथियां कहाँ पाई जाती हैं? तो जठर ग्रंथियां पाई जाती हैं आमाशय में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा दर्पण सदैव छोटा तथा आभासी प्रतिबिंब बनाता है? तो ये बनाता है उत्तल दर्पण। नेक्स्ट है, गाड़ियों की हेडलाइटों तथा सर्च लाइटों में प्रयोग होता है, तो होता है अवतल दर्पण। देखिए फ्रेंड्स, गाड़ियों की हेडलाइट अगर पूछता है तो अवतल, और अगर आपसे पूछता है गाड़ियों का साइड मिरर जो होता है तो उसमें क्या जाता है? उत्तल दर्पण। नेक्स्ट है, दो विलयनों का अपवर्तनांक 1.36 तथा 1.54 है, कौन अधिक सघन होगा? तो ध्यान रखना है, अधिक अपवर्तनांक वाला जो है विलयन अधिक क्या होगा? सघन होगा, यानी कि 1.54 वाला। तो जिसका अधिक अपवर्तनांक होगा वो उतना ही ज़्यादा सघन होगा। नेक्स्ट है, किस लेंस का आवर्धन सदैव एक से कम होता है? तो होता है अवतल लेंस का। नेक्स्ट है, लेंस की क्षमता का मात्रक क्या होता है? तो यह होता है डायोप्टर, यानी लेंस की क्षमता का मात्रक, यानी आपसे क्षमता की जगह एग्जाम में पावर भी पूछ सकता है, तो क्या होता है? डायोप्टर, इसे डी से रिप्रेजेंट करते हैं। नेक्स्ट है, जल की सतह के नीचे वायु का बुलबुला किस लेंस की भांति व्यवहार कर? तो ये करता है अवतल लेंस की भांति। नेक्स्ट है, घड़ीसाज सूक्ष्म पुर्जों को देखने के लिए किस लेंस का प्रयोग करता है? तो ये करता है उत्तल लेंस का। नेक्स्ट है, आपतन कोण और परावर्तन कोण में क्या संबंध होता है? तो देखिए, आपतन कोण और परावर्तन कोण ये क्या होते हैं, ध्यान रखना। इस तरह से हमारा मान लीजिए क्या होता है, शीशा होता है, तो इधर से जाने वाली जो किरण होती है ये होती है आपतित किरण, और जो टकराकर वापसी होती है ये होती है परावर्तित किरण, और बीच में होता है अभिलंब। तो ये जो कोण बनता है आपतित किरण और अभिलंब के बीच आपतन कोण, और परावर्तित किरण और अभिलंब के बीच परावर्तन कोण, और ये दोनों क्या होते हैं आपस में बराबर होते हैं। ध्यान रखना है, दोनों कोण क्या होते हैं आपस में, ये बराबर होते हैं। नेक्स्ट है, चंद्रमा प्रदीप्त वस्तु है या नहीं? तो ध्यान रखना है ये प्रदीप्त वस्तु नहीं है। देखिए प्रदीप्त वस्तुएं क्या होती हैं, तो ऐसी वस्तुएं जो स्वयं अपने प्रकाश से चमकती हैं।
यानी जिनका खुद का प्रकाश होता है तो वो प्रदीप्त, जैसे बल्ब हो गया, सूर्य हो गया, है ना, जो है आपके तारे हो गए, ये सभी सब प्रदीप्त हैं। लेकिन चंद्रमा का खुद का स्वयं का प्रकाश नहीं होता। ये क्या करता है, देखिए ये सूर्य है, ये चंद्रमा और ये पृथ्वी, तो ये जो सूर्य का प्रकाश होता है उसे पृथ्वी की ओर परावर्तित करता है, ठीक है। तो ये खुद के प्रकाश से नहीं चमकता बल्कि सूर्य के प्रकाश से चमकता है, इसलिए प्रदीप्त नहीं होता। नेक्स्ट है, प्रकाश अपवर्तन के दूसरे नियम को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो ये जाना जाता है स्नेल के नियम से। किस नियम से? स्नेल के नियम से। नेक्स्ट है, फोकस दूरी तथा वक्रता त्रिज्या में क्या संबंध होता है? फोकस दूरी और वक्रता त्रिज्या में, तो ये होता है फोकस दूरी वक्रता त्रिज्या की आधी होती है, यानी एफ बराबर आर वाई टू, ये इसका फॉर्मूला होता है, एफ बराबर आर वाई टू। नेक्स्ट है, मानव नेत्र किस भाग पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनाते हैं? तो ये बनाते हैं दृष्टिपटल पर। नेक्स्ट है, सामान्य दृष्टि के लिए न्यूनतम दूरी क्या होती है? ये होती है 25 सेंटीमीटर, यानी आप 25 सेंटीमीटर से करीब की वस्तु को स्पष्ट नहीं देख सकते, पीछे की आप देख सकते हैं, न्यूनतम जो होती है वो 25 सेंटीमीटर होती है। नेक्स्ट है, मानव नेत्र का कौन सा अंग नेत्र लेंस की फोकस दूरी को नियंत्रित करता है? तो ये करता है पक्ष्माभी पेशियां। नेक्स्ट है, नेत्र में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा किस अंग के द्वारा नियंत्रित होती है? ये होती है परितारिका के द्वारा। नेक्स्ट है, दृष्टि पटल का कौन सा बिंदु प्रकाश के प्रति सर्वाधिक संवेदनशील होता है? तो ये होता है पीत बिंदु, यानी दृष्टि पटल का कौन सा बिंदु प्रकाश के प्रति सबसे ज्यादा संवेदनशील, ये होता है पीत बिंदु। नेक्स्ट है, दृष्टि पटल के किस बिंदु का प्रकाश सुग्राहिता शून्य होती है? ये होती है अंध बिंदु की। तो ध्यान रखना है, सबसे ज्यादा संवेदनशील पीत बिंदु और सुग्राहिता शून्य किसकी होती है? अंध बिंदु की। नेक्स्ट है, प्रोटीन पाचन के बाद किस रूप में बदल जाता है? तो ये बदल जाता है अमीनो अम्ल में। नेक्स्ट है, पित्त रस का निर्माण कहाँ होता है? तो पित्त रस का जो निर्माण होता है ये होता है यकृत में। और पित्त जमा, अगर आपसे क्वेश्चन आता है कि निर्माण कहाँ होता है तो यकृत, और अगर क्वेश्चन पूछा जाता है कि जमा कहाँ होता है तो होता है पित्ताशय में। नेक्स्ट है, अग्नाशय रस के दो प्रोटीन पाचक विकर हैं, कौन कौन से हैं? तो ये होते हैं ट्रिप्सिन, यानी ट्रिप्सिन और काइमोट्रिप्सिन, यानी ट्रिप्सिन और काइमोट्रिप्सिन। नेक्स्ट है, प्रकाश संश्लेषण की प्रकाशीय अभिक्रिया कोशिका के किस भाग में होती है? तो ये होती है हरित लवक के ग्रेना में। ध्यान रखना कौन सी? प्रकाशीय अभिक्रिया। और क्वेश्चन अगर आता है कि अप्रकाशीय अभिक्रिया कोशिका के किस भाग में होती है, तो ये होती है स्ट्रोमा में। तो फ्रेंड्स प्रकाशीय अभिक्रिया ग्रेना में और अप्रकाशीय स्ट्रोमा में। नेक्स्ट है, पर्णरंध्र किन कोशिकाओं से बनता है? तो पर्णरंध्र बनता है रक्षक कोशिकाओं से। किन से? रक्षक कोशिकाओं से। नेक्स्ट है, रंध्रों के कार्य क्या होते हैं? तो ये होते हैं गैसों का विनिमय तथा वाष्प उत्सर्जन करना, गैसों का विनिमय और वाष्प उत्सर्जन। नेक्स्ट है, ए डी पी का पूर्ण रूप होता है, तो होता है adenosine diphosphate, adenosine diphosphate. Next है, ए टी पी का पूरा नाम क्या होता है? तो यह होता है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, यानी डी है तो डाइफॉस्फेट, टी है तो ट्राइफॉस्फेट। नेक्स्ट है, केंचुए में श्वसन किसके द्वारा होता है? तो होता है नम देह भित्ति के द्वारा। नेक्स्ट है, जल में विद्युत धारा प्रवाहित करने पर क्या होता है? तो देखिए जल क्या होता है, वियोजित हो जाता है और वियोजित होने के बाद ऑक्सीजन तथा हाइड्रोजन में टूट जाता है। नेक्स्ट है, आलू को अपचयन यानी आलू चिप्स जो होती हैं अपचयन से बचाने के लिए कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है? तो फ्रेंड्स ये किया जाता है नाइट्रोजन गैस का। आपने देखा होगा जब आप आलू की चिप्स यानी कि आप कोई पैकेट खरीदते हैं दुकान से तो वो काफ़ी फूला हुआ होता है, तो उसमें वही नाइट्रोजन गैस भरी होती है। नेक्स्ट है मार्बल यानी कैल्शियम कार्बोनेट का रासायनिक सूत्र क्या होता है? ये होता है C A C O three. Next है, श्वसन कैसी प्रक्रिया होती है? तो श्वसन होती है एक ऊष्माक्षेपी प्रक्रिया। नेक्स्ट है श्वसन समीकरण। देखिए आपसे एग्जाम में श्वसन समीकरण के लिए पूछ सकता है। तो फ्रेंड्स ये होती है सिक्स यानी C six H twelve O six, six O two, तो क्या बनता है यहाँ से सिक्स कार्बन डाइऑक्साइड बनते हैं यानी C O two plus six H two और प्लस यहाँ से ऊर्जा मुक्त होती है, क्योंकि ये क्या होता है ऊष्माक्षेपी होता है, ये ऊर्जा उत्पन्न करता है। नेक्स्ट है मैग्नीशियम का वायु में जलना कैसा परिवर्तन है? तो यह रासायनिक परिवर्तन, और मैंने आपको बता दिया था कि क्या बनता है एम जी ओ यानी कि मैग्नीशियम ऑक्साइड बनता है। नेक्स्ट है किसी अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ क्या कहलाते हैं? तो ये कहलाते हैं अभिकारक। उसके बाद नेक्स्ट है किसी अभिक्रिया में के दौरान बनने वाले नए पदार्थ कहलाते हैं उत्पाद। देखिए जैसे मान लीजिए रिएक्शन हुई ए प्लस वी, तो क्या बना हमारा सी बना। तो ये जो वाई वाले होते हैं जिन्होंने अभिक्रिया में भाग लिया ये होते हैं अभिकारक, और जो बना ये होता है उत्पाद। नेक्स्ट है लोहे की वस्तु को पेंट क्यों किया जाता है? क्यों किया जाता है भाई? जंग से बचाने के लिए, सभी जानते हैं। नेक्स्ट है तेल एवं वसायुक्त खाद्य पदार्थ को नाइट्रोजन से प्रवाहित क्यों किया जाता है? तो ये किया जाता है उपचयन से बचाने के लिए, क्योंकि ये उपचयित हो जाते हैं तो इनका रंग, गंध और इनका स्वाद जो है वो बदल जाता है। नेक्स्ट है भोज्य पदार्थों का स्वाद खट्टा किसकी उपस्थिति के कारण होता है? तो ये होता है अम्ल के कारण। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में इतना ही। आई होप वीडियो पसंद आई हो, लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।